So hey guys this is Shyam and you are watching Technical Shyam YouTube channel So guys finally आज की वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कि कौन कौन से चीज़े मैंने अपने टावर हमटेटर के अंदर लगाई थी यहां पर पूरा complete वीडियो होने वाला साथ में इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि जो मैंने उसमें RGB LED लगाई है वो कैसे लगाई है तो guys वीडियो को पूरा एंड दे रहना और चैनल पर पहली बार आयो तो subscribe जरू करना तो चलिए guys इस वीडियो को ही start करते हैं सबसे पहले बात करते हैं जो इसके अंदर amplifier board लगा है वो कौन लगा है गाइस हम एसे काफी सब्सक्राइबर को ये भी बता है कि मैंने कौन सा board लगाया है बट फिर वीडियो सब्सक्राइबर से पूछ रहेते कि इसके अंदर कौन सा amplifier board लगा है उसको मैं बता देता हूं कि इसके इंदर लगा है वो 7294 का बोड लगा है जो की डवल आइसी में होता है 100 वाट पर चैनल होता है तो उसमें मैंने सो सो वाट के दो चैनल वाले बहतर चौरामय का बोड लगा है साथ इसके इंदर जो पावर सप्लाई है वह 2400-25 की है ठीक है जो की अल्मूनियम वाइंडिंग के साथ अगर आप कॉपर वाइंडिंग लगाते हैं तो और भी अच्छा आपको साउंड आउपूट देखने को मिलता है ठीक है उसके इसके इंदर जो बूफर से वह तो आपने देखे होंगे 10 इंची के बूफर लगा है और सा ठीक है उस ऐसी से 5 वोल्ट पावर सप्लाई लिया और साथ ही वहाँ पर जो आरजबी लेडी है उन्हें कनेक्ट कर दिया तो जिससे कि हमारे जो आरजबी लेडी है वो ब्लो करने लगी यहां पर कोई बी अलग से कनेक्शन नहीं है बिल्कुल ऐसी कनेक्शन करने आपकर जो आरजबी लेडी हो ब्लो करेगा और साथ इसके अंदर मैंने बेश ट्रेबल केट जो की मीड़ वाली होती है वो मैंने कनेक्ट किया ता जिससे कि इसका जो सांड वाल्ट है वह थोड़ा अच्छा हो सके बाकि इसके अंदर कुछ भी मैंने नहीं लगाया है और इसकी मे बिल्कुल क्लियर हो जाए आपको जो कंफ्यूजन है वह बिल्कुल भी ना हो तो आप लोग के यह कमेंट जरूर आ रहे थे जब मैंने वह वीडियो डाली टावर मोडिफिकेशन की तो आप लोग के कमेंट आ रहे थे कि इसके इंदर क्या के लगाया वह चीज़े भी बता जरूर कर देना और पहली बाला है तो सब्सक्राइब कर लेंगे किसी नेक्स वीडियो में किसी नेक्स टोपिक के साथ तब तर के लिए बबाए